से सब लोग जरा अच्छे समझना और इनको अच्छे से नोट करते चले जाना जो भी मैं लिखवा रहा हूँ। Chapter admission of a partner का बहुत बड़ा चैप्टर है एडमिशन ऑफ ए पार्टनर, और इस चैप्टर के अंदर काफ़ी सारी अलग-अलग चीज़ें हैं जिनको हम लोगों को पढ़ना है, बहुत अलग-अलग चीज़ें। लाइक मैं सोच रहा हूँ कि एक नंबर का इसमें आपको नई रेशियो और गेनिंग रे-, सॉरी सेक्रीफाइसिंग रेशियो आता है वो सिखा दूँ आपको, गुडविल की ट्रीटमेंट जो है वो सिखा दूँ, जर्नल एंट्री करा दूँ थोड़ी बहुत, कैपिटल अकाउंट्स बनाना, बैलेंस शीट बनाना, ये सारी चीज़ें सिखा देता हूँ इसके अंदर। और आज की जो नाइट क्लास होगी, नाइट क्लास में हम लोग उसका एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल कर लेंगे। तो इन दो पोर्शन में ख़त्म होगा। तो डाउट्स जो है वो सारे मैं नाइट में डिस्कस करूँगा, ठीक है। लेकिन अभी जो मैं करा रहा हूँ क्लास, सब लोग ध्यान से समझो। नई रेशियो और सेक्रीफाइसिंग रेशियो ज़्यादा डिटेल में क्लास ऑलरेडी वीडियो दे रखा है मैंने, तो अभी ये सिर्फ रिवीजन के पर्पज से चल रहा है। तो आप देखो किस तरीके से होगा ये। लाइक क्लास ये क्वेश्चन नंबर है टू, इसमें लिखा है रवि और मुकेश दो पार्टनर है, इनकी रेशियो है सेवन रेशियो थ्री। इन्होंने अशोक को एडमिट कर लिया थ्री बाई सेवन शेयर के लिए। अशोक का जो शेयर है वो कितना है क्लास, थ्री बाई सेवन, और इसके दो पार्ट हैं, टू बाई सेवन वो रवि से ले रहा है और वन बाई सेवन ले रहा है मुकेश से। तो अगर इस टाइप का क्वेश्चन आता है आपको नई रेशियो निकालने के लिए, तो आप कैसे निकालोगे चेक करो। क्वेश्चन नंबर टू सॉल्यूशन। इसमें जो पार्टनर है वो है रवि और मुकेश, और इन दोनों ने जो एडमिट किया है वो क्या, अशोक को एडमिट। अशोक कितने के लिए एडमिट हो रहा है, थ्री बाई सेवन शेयर के लिए। तो रवि और मुकेश का जो शेयर है पहले से वो है सेवन बाई टेन और थ्री बाई टेन। तो रवि का था सेवन बाई टेन, मुकेश का है थ्री बाई टेन, और जो अशोक आया वो रवि से कितना ले रहा है, टू बाई सेवन फ्रॉम मतलब माइनस, और मुकेश से वन बाई सेवन, और अशोक का तो है ही कितना, थ्री बाई सेवन। तो यहाँ पे आएगा एलसीएम कितना, टेन और सेवन का seventy, seven seven forty nine, और ये आएगा twenty, twenty nine upon seventy, ये भी सेवेंटी आएगा class, twenty one minus ten, eleven upon seventy. अब इसके डिनोमिनेटर में सेवेंटी है, इसके डिनोमिनेटर सेवेंटी है, लेकिन इसके डिनोमिनेटर में कितना है क्लास, ओनली सेवन। तो हमें सबके डिनोमिनेटर बराबर चाहिए, तो हम सेवन को सेवेंटी कैसे बनाएँगे, जब हम टेन से ऊपर भी और नीचे भी मल्टीप्लाई करेंगे। सिर्फ नीचे नहीं करना, फिर तो वो गलत हो जाएगा, ऊपर नीचे दोनों मल्टीप्लाई करेंगे, बात वही आएगी थर्टी अपॉन सेवेंटी। तो जो नई रेशियो आएगी ट्वेंटी नाइन, इलेवन और थर्टी। एक नंबर का सिंगल क्वेश्चन आता है क्लास, आप शुरुआत कर सकते हो ऐसे क्वेश्चनों की अगर एग्जामिनेशन में आता है तो। क्लियर है?
तो बेसिकली ये अक्वायर केस होता है, अगर आप डिटेल वीडियो देखोगे तो आपको आएगा समझ। अक्वायर केस में हम डायरेक्टली क्या करते हैं, माइनस करते हैं। अक्वायर केस में हम डायरेक्टली क्या करते हैं क्लास, शेयर को माइनस कर देते हैं, जिसका जो है उसे माइनस कर देते हैं। तो इस तरीके से क्वेश्चन होता है। और क्लास सेम टू सेम ऐसे ही क्लास क्वेश्चन फोर भी है। और रेशियो क्या है क्लास ए बी सी की three to one. D admit हो रहा है कितने के लिए, वन बाई एट शेयर के लिए, which he acquire one by sixteen from B और one by sixteen from C. तो बी से कुल मिला के ये है कि जो ये वन बाई एट है ना, ये किसका हिस्सा है, डी का, और डी अपना हिस्सा दोनों से आधा आधा ले रहा है। ये वाला पॉइंट भी सेम वैसा ही है, सेम टू सेम। देखो दिनकर को एडमिट किया है वन बाई फाइव शेयर के लिए, which he got equally from Bharti और आस्था। तो वन बाई फाइव का आधा कितना होगा, किसी का भी आधा करना हो तो वन बाई टू से मल्टीप्लाई करते हैं, डबल करना होता है तो टू से मल्टीप्लाई करते हैं। तो ये वन बाई टेन है, तो वन बाई टेन भारती से ले लिया और वन बाई टेन आस्था से, तो one by ten one by ten दोनों से माइनस कर दो, आ जाएगा। तो इस तरीके से क्लास नॉर्मल क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है, तो आपने इन क्वेश्चनों का ध्यान रखना है। बाकी क्लास सरेंडर क्वेश्चन भी आ सकता है क्लास सरेंडर। तो सरेंडर केस में क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं और फिर माइनस करते हैं। क्लियर है यहाँ तक? लाइक क्वेश्चन नंबर सेवन देखो क्या है, आर और एस, ये 2007 के पेपर में भी पूछा गया है। आर और एस दो पार्टनर हैं, इनकी रेशियो है फाइव रेशियो थ्री। इन्होंने टी को ज्वाइन किया as a new partner. R gives one fourth of his share, S gives one fifth of his share to a new partner. तो जो भी नया पार्टनर आया है, आर अपने हिस्से का, ऑफ his मतलब अपने हिस्से का वन बाई फोर दे रहा है एस को, सॉरी कौन, टी को, और एस जो है अपने हिस्से का वन बाई फाइव किसको दे रहा है क्लास, टी को। तो आर अपने हिस्से का वन बाई फोर दे रहा है, एस अपने हिस्से का वन बाई फाइव दे रहा है। Find out new profit sharing ratio. आपको क्या निकालना है class, new profit sharing ratio. Clear है यहाँ तक? चेक करते हैं किस तरीके से क्लास क्वेश्चन होगा। देखो क्वेश्चन सेवन, आर और एस दो पार्टनर्स हैं, आर और एस दो पार्टनर्स हैं, इनकी जो रेशियो है वो है फाइव बाई एट और थ्री बाई एट, ठीक है। इन्होंने एडमिट किसको किया, टी को। टी को कितने के लिए किया ये नहीं पता, लेकिन आर जो है अपने हिस्से का, तो आर का जो हिस्सा है वो कितना है फाइव बाई एट, तो आर अपने हिस्से का वन बाई फोर जो कि बनेगा फाइव बाई थर्टी टू, वो किसको दे रहा है क्लास, टी को। तो टी को कितना मिल गया five by thirty two plus एस का हिस्सा कितना है क्लास? थ्री बाई एट और एस अपने हिस्से का वन बाई फाइव शेयर किसको दे रहा है क्लास? यानी कि थ्री बाई फोर्टी किसको दे रहा है क्लास? टी को। तो टी को आर से मिल गया फाइव बाई थर्टी टू और एस से मिल गया थ्री बाई फोर्टी। अब क्लास फोर्टी और थर्टी टू का जो एलसीएम होगा वो कितना क्लास होगा आपको बताना है। तो ये आएगा वन सिक्सटी, ठीक है। तो थर्टी टू और वन सिक्सटी की बात करें तो ये फाइव जा आता है, तो फाइव जा five five twenty five plus ये फोर और फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो ये आएगा thirty seven upon one sixty, thirty seven upon one sixty ये आ जाएगा टी का share thirty seven upon one sixty. Okay, अब रिमेनिंग शेयर की बात करें अगर हम, remaining share of R and S, R और एस के रिमेनिंग शेयर की बात करें तो आर के पास पहले कितना था? फाइव बाई एट, आर के पास पहले कितना था? फाइव बाई एट, और कितना दे दिया इसने? Five by thirty two. S के पास पहले कितना था? एस के पास पहले कितना था? थ्री बाई एट, और क्लास कितना दे दिया उसने? थ्री बाई फोर्टी। एस के पास था थ्री बाई एट और कितना दिया? थ्री बाई फोर्टी। और टी के पास कितना है? जब नई रेशियो निकालेंगे ना क्लास तो तीनों का निकालेंगे एक साथ। ओके, तो अब करते हैं जरा, ये एलसीएम आएगा थर्टी टू, तो आठ चौके बत्तीस, चार इंटू पाँच बीस माइनस पाँच, फिफ्टीन बाई थर्टी टू, ये आएगा एलसीएम फोर्टी, आठ इंटू पाँच पंद्रह माइनस तीन बारह अपॉन चालीस, और ये तो सैंतीस अपॉन एक सौ साठ। एक काम करते हैं, सबको एक सौ साठ बना देते हैं, तो इसको पाँच पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे, इसको चार चार से, तो seventy five by one sixty और forty eight by one sixty, और इसका तो है ही thirty seven by one sixty. So new ratio will be seventy five, forty eight और थर्टी सेवन। प्लस माइनस में बच्चों को प्रॉब्लम होती है कई बार ये प्लस माइनस करने में, तो यार ये बहुत छोटी क्लासेस का है प्लस माइनस। एक नंबर में एडमिशन और रिटायरमेंट में ऐसा क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है, ये ध्यान रखना। चलो एक क्वेश्चन और करते हैं फिर फिनिश करते हैं। क्वेश्चन नंबर है सिक्सटीन। सिक्सटीन काफ़ी क्वेश्चन हैं बट मैं रिवीजन करा रहा हूँ आपको, तो एटलीस्ट जो जो क्वेश्चन मैं करा रहा हूँ एक बार प्रैक्टिस कर लेना और टाइम मिले तो कुछ और क्वेश्चन बना लेना। क्लास ये एडमिशन ऑफ ए पार्टनर ऐसा टॉपिक है जिस टॉपिक से एग्जामिनेशन में आना ही आना है क्वेश्चन। बड़ा क्वेश्चन भी आ सकता है, बड़ा क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा, साथ में जनरल एंट्री पूछ सकता है। तो लगभग टेन मार्क्स तक का क्लास इसका वेटेज बनेगा। आठ नंबर का तो क्वेश्चन आना ही आना है बड़ा वाला, और छोटे छोटे क्वेश्चन भी आ सकते हैं वन मार्क में, थ्री मार्क्स में भी क्वेश्चन पूछ सकता है। तो ध्यान रखना, अच्छे से इसकी प्रिपरेशन कर लेना। मैं आज शाम की क्लास में और अभी की क्लास जो चल रही है इन दोनों में कोशिश करूंगा कि इतना करा दूं आपको कि एडमिशन के एट मार्क्स वाले क्वेश्चन में तीन चार नंबर आप आराम से गेन कर सको। लेकिन आप सबको रीवैल्यूएशन अकाउंट जो है वो अच्छे से आना चाहिए, ध्यान रखना क्लास, रीवैल्यूएशन अकाउंट जो है वो आपको अच्छे से आना चाहिए, हर किसी को रीवैल्यूएशन अकाउंट जो है वो अच्छे से आना चाहिए, तभी हो पाएगा। डाउट जो भी है क्लास रात को लेंगे हम, अभी आप लोग बस करते चले जाओ, या कोशिश करूंगा शाम को एक और क्लास एक्स्ट्रा रखवा दूं आपके लिए आधे घंटे के लिए, ताकि आप डाउट ले सको, ठीक है। सिक्सटीन क्वेश्चन की बात करें तो ए बी सी की रेशियो कितनी है, two to one. A B C की जो रेशियो है वो है two to one. D admit हो रहा है वन बाई सिक्स के लिए, डी एडमिट हो रहा है वन बाई सिक्स के लिए। C will retain his original share. ये सी कहता है कि हमारा पहले से रेशियो टू टू वन है, two by five, two by five और वन बाई फाइव। अब हमारा पहले से रेशियो टू टू वन है और आप डी को एडमिट कर दोगे तो मेरा तो और कम हो जाएगा। सी कहता है कि भाई मेरा तो पहले ही वन बाई फाइव है, मेरे को और कम मिलेगा। समझ रहे हो बात को, मेरे को और कम मिल जाएगा। तो भैया मैं उसे एडमिट करने की इजाज़त तभी दूंगा, मैं उसे एडमिट करने की इजाज़त तभी दूंगा जब मेरा शेयर जो है वो सेम रहेगा। कहने का मतलब ये है कि जो मेरा शेयर है वो क्या रहेगा, सेम रहेगा, तभी हम जो है एडमिट करने की उसको इजाज़त देंगे। तो हम क्या करें क्लास, समझो इस क्वेश्चन में सिक्सटीन में वो कहता है मेरा शेयर सेम रहना चाहिए, तो कोई बात नहीं, हम एक काम करेंगे, ए बी इनको ही पार्टनर मान लेंगे, ए और बी को। रेशियो कितनी है क्लास इनकी, टू टू। ध्यान रखना ए और बी की रेशियो कितनी है, टू बाई टू, मतलब टू टू। आप टू टू को वन वन भी लिख सकते हो, ये आपकी मर्जी है। सी और डी हम दोनों को नया पार्टनर मान लेंगे। सी का कितना था वन बाई फाइव और डी का कितना है क्लास, डी कितने के लिए एडमिट हो रहा है वन बाई सिक्स के लिए। ध्यान रखना हम कहते हैं कि ए और बी दो पार्टनर है, दोनों का रेशियो टू रेशियो टू था, मतलब दोनों तो वन रेशियो वन में शेयर कर रहे हैं। सी था वन बाई फाइव, तो सी को आपने हटा दिया, सी को नए पार्टनर की तरह ट्रीट करोगे, बस खत्म क्वेश्चन अब हो जाएगा। पूरे फर्म की प्रॉफिट वन, उसमें से सी को निकाल के दे दो डी को। सी को क्यों दे रहे हैं निकाल के, क्योंकि सी कह रहा है मेरा शेयर क्या रहना चाहिए, सेम रहना चाहिए। क्लियर है। छः और पाँच का एलसीएम क्लास कितना आएगा, थर्टी, तो यहाँ पे आएगा थर्टी, यहाँ पे सिक्स, यहाँ पे फाइव, ठीक है। तो छः पाँच ग्यारह, तो ये आएगा क्लास नाइनटीन बाई थर्टी। ये नाइनटीन बाई थर्टी किसका है, ए का और बी का। ये let the firm profit be one, बहुत किया होगा आपने इसको, पूरे फर्म की प्रॉफिट को मैं वन मान रहा हूँ, वन में से सी का और डी का हिस्सा मैंने घटा दिया, तो जो बचा शेयर वो अब किसका बचा, ए और बी का। और ए और बी की रेशियो क्या है क्लास, इक्वल, तो ए को कितना मिलेगा, इस नाइनटीन बाई थर्टी का आधा। बी को कितना मिलेगा इस नाइनटीन बाई थर्टी का आधा। सी का शेयर कितना है क्लास? वन बाई फाइव। और डी का शेयर कितना है बताओ जरा? वन बाई सिक्स, ओके। तो nineteen by sixty, nineteen by sixty. बताओ इस पाँच को मैं साठ कैसे बनाऊं? जब मैं बारह से ऊपर भी मल्टीप्लाई करूंगा और नीचे भी, ठीक है, ट्वेल्व बाई सिक्सटी। और इसको हम लोग कैसे करेंगे क्लास बताओ जरा? बारह को ऊपर से मल्टीप्लाई, मतलब छः है तो दस ऊपर दस नीचे, तो टेन बाई सिक्सटी। सो यहाँ पे जो रेशियो आएगा नाइनटीन, नाइनटीन, ट्वेल्व और टेन, ओके। ये आ गया रेशियो नाइनटीन, नाइनटीन, ट्वेल्व और टेन। ये आ गई class A B C D की न्यू रेशियो। अगर अब हमको सेक्रीफाइसिंग रेशियो निकालना है तो ये आपकी न्यू रेशियो है, ये आपकी न्यू रेशियो है और ये जो रेशियो है ये आपका ओल्ड रेशियो है। तो बच्चों अगर आपको सेक्रीफाइसिंग रेशियो निकालना है तो सेक्रीफाइसिंग रेशियो का फॉर्मूला क्या लगा दोगे आप? Old ratio minus new ratio. तो आप ओल्ड रेशियो और न्यू रेशियो लगा के आप ओल्ड में से, मतलब वन बाई टू में से आप घटा दोगे ओल्ड रेशियो और न्यू रेशियो। तो ओल्ड रेशियो एबीसी की कितनी दी हुई है क्लास? टू टू वन, ध्यान रखना एबीसी की टू टू वन है, two by five, two by five, one by five. उसमें से न्यू घटा देना क्लास, जो भी नए नए पार्टनर्स हैं उनका, उनका छोड़ देना, मतलब ए बी सी का ही घटा देना, आ जाएगा आपके पास सेक्रीफाइसिंग रेशियो। बट एक बात ध्यान रखना, जब आप सेक्रीफाइसिंग रेशियो निकालोगे ना तो इस सिचुएशन में सी का अभी कितना है बारह अपॉन साठ, बारह अपॉन साठ का मतलब वन बाई फाइव, पहले भी कितना था यहाँ पे सी का वन बाई फाइव। तो सी इस क्वेश्चन में सेक्रीफाइस नहीं करेगा। क्यों? जब सी खुद ही कह रहा है कि मेरा ओरिजिनल शेयर रहना चाहिए तो वो सेक्रीफाइस करेगा ही नहीं, उसका सेक्रीफाइस रेशियो जीरो आएगा। तो ये इस तरीके से हमारा पूरा क्वेश्चन ये हो गया फिनिश। अब बात करेंगे क्लास जर्नल एंट्री की, ठीक है। आ जाओ फटाफट जर्नल एंट्री, आप इसको लिख सकते हो कॉपी में अच्छे से लिख के याद भी कर सकते हो, ठीक है, ध्यान रखना जर्नल एंट्री। क्लास एडमिशन के अंदर कुछ जर्नल एंट्रीज हैं, लाइक कोई भी नया पार्टनर अगर बिजनेस में आता है तो वो पैसे लेकर आएगा, इंट्रोड्यूस कैपिटल। तो अगर वो पैसे लेकर आता है कैपिटल तो हम एंट्री क्या पास करेंगे? कैश या bank account debit to capital, cash या bank account debit to C's. अब मैं क्लास यहाँ पे छोटा सा अजम्पशन लेके चल रहा हूँ कि ए और बी ओल्ड पार्टनर है, इन्होंने एडमिट कर लिया सी को। ए और बी ओल्ड पार्टनर्स है और इन्होंने एडमिट कर लिया सी को। तो नया पार्टनर अगर कैपिटल लेके आएगा बिजनेस में तो उसको बोलते हैं class bank account debit to C's capital.
और अपने हिस्से की गुडविल लेके आएगा, bring his share of goodwill. नया पार्टनर जब अपने हिस्से की गुडविल को लेकर आएगा तो हम एंट्री क्या पास करेंगे? Bank account debit to premium for goodwill account. ध्यान रखना, bank account debit to premium for goodwill. बच्चे चाहें तो इन दोनों को मर्ज भी कर सकते हैं, like bank account debit to C's capital to premium for goodwill. जो नाम, जो रेपुटेशन बिजनेस ने कमाया है, सी को उसका डायरेक्ट बेनिफिट मिलने वाला है, तो सी को अपने हिस्से की गुडविल लानी पड़ेगी, उसके लिए पैसा लाना पड़ेगा। तीसरी एंट्री में क्लास जैसे ही नया पार्टनर गुडविल लेके आएगा, जैसे ही नया पार्टनर गुडविल लेके आएगा, पुराने पार्टनर उसको सेक्रीफाइसिंग रेशियो में बांट लेंगे। जैसे ही नया पार्टनर अपने हिस्से की गुडविल को लेकर आएगा, पुराने पार्टनर उसको सेक्रीफाइसिंग रेशियो में बांट लेंगे। क्लियर है यहाँ तक? तो इसको बांटने की एंट्री क्या होती है बताओ जरा। गुडविल जो नया पार्टनर लेके आ रहा है, पुराने पार्टनर सेक्रीफाइसिंग रेशियो में बांटेंगे। तो बैंक टू प्रीमियम, फिर प्रीमियम से ही शुरू होगा। Premium for goodwill account debit to premium for goodwill account debit to A's capital account to B, यानी जिन जिन ने सेक्रीफाइस किया है ना उनके नाम आ जाएगा। Premium for goodwill account debit to A's capital account to B's capital account, being premium distributed between the partners in their sacrificing ratio. तो प्रीमियम लाने की एंट्री क्या है क्लास? प्रीमियम जो लेके आ रहा है तो उसकी एंट्री है bank account debit to premium for goodwill. और लाते ही बटेगा, अगर गुडविल लेके आया तो पक्की बात है कि वो बटेगा ही बटेगा। क्लियर है क्लास? गुडविल अगर लेके आता है तो क्लास वो बटेगा ही बटेगा। तो उसको बांटने की एंट्री क्या होती है? Premium for goodwill account debit to A और बी। और ये एंट्री किस रेशियो में होगी क्लास? ये एंट्री होगी आपकी sacrificing ratio. Premium for goodwill account debit to A's capital account to B's capital account. और ये एंट्री किस रेशियो में होगी? सेक्रीफाइसिंग रेशियो में। Okay, premium to premium for goodwill account debit to A's capital account to B's capital account in sacrificing ratio. Okay, चलो तो पहली जो एंट्री हो क्लास कैपिटल लाने की, दूसरी गुडविल लाने की, तीसरी गुडविल को बांटने की। चौथी एंट्री, अगर नया पार्टनर किसी वजह से गुडविल नहीं ला पाता, new partner is unable, unable to bring his share of goodwill, अगर नया पार्टनर अपने हिस्से की गुडविल को नहीं लेके आ पाता तब एंट्री होगी न्यू टू ओल्ड। ध्यान रखना क्या एंट्री होगी, न्यू टू ओल्ड। तो न्यू कौन है, सी। न्यू कौन है, सी। ओल्ड कौन है, ए और बी। न्यू कौन है क्लास, सी, और ओल्ड कौन है, ए और बी। तो न्यू टू ओल्ड किस रेशियो में होगी बताओ जरा, सेक्रीफाइसिंग रेशियो में। तो नया पार्टनर क्लास अगर गुडविल लेके नहीं आ पाता तो हम उसकी कैपिटल अकाउंट से चार्ज करेंगे, उसकी कैपिटल अकाउंट को डेबिट करेंगे, तो एंट्री होगी न्यू टू ओल्ड। तो न्यू कौन है क्लास, सी, और ओल्ड कौन है क्लास, ए और बी। ओके, आप चाहो तो सी के कैपिटल की जगह करंट अकाउंट को भी डेबिट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे कैपिटल की जगह करंट अकाउंट भी डेबिट करोगे तो भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब उसके पीछे रीजन क्लास आगे समझेंगे, डिस्कस करेंगे डिटेल में। अभी तो फटाफट एंट्री कर लेते हैं। When old partner, when old partner withdraw, class question में सब कुछ आपको दिया होगा अमाउंट, देख देख के बस एंट्री पास करनी है। When old partner withdraw the amount bring by new partner, जब पुराने पार्टनर क्लास, जब पुराने पार्टनर गुडविल को विड्रॉ कर लेते हैं जो नया पार्टनर लेके आया है, यानी जो नया पार्टनर लेके आया ना गुडविल, उसको तो आपस में बांट लिया आपने पॉइंट नंबर थर्ड में, फिर उसको अपने घर निकाल के ले गए, ठीक है, उस गुडविल को अपने घर निकाल के ले गए। जब पुराने पार्टनर गुडविल को विड्रॉ करेंगे तो एंट्री होगी ओल्ड टू कैश। ध्यान रखना क्या एंट्री होगी, ओल्ड टू कैश। ओल्ड कौन है बताओ जरा, A's capital account debit, B's capital account debit to cash account. और ध्यान रखना ये भी एंट्री किस रेशियो में होगी, सेक्रीफाइसिंग रेशियो में। तो बस यही सारी एंट्रीज हैं बेसिकली जो आपको करना है। नया पार्टनर कैपिटल आएगा तो बैंक टू कैपिटल गुडविल आएगा तो bank to premium for goodwill लाते ही बटेगा, premium for goodwill account debit to A B. ना लाने की entry new to old, withdraw करने की entry old to cash. Class goodwill already appear in balance sheet, अब सबको पता है goodwill already appear in balance sheet will return off. अगर गुडविल पहले से बैलेंस शीट में अपीयर है तो हम उसको राइट ऑफ करेंगे, ठीक है। तो राइट ऑफ करने की एंट्री क्या होती है क्लास, ओल्ड टू गुडविल। ध्यान रखना ओल्ड टू गुडविल, ये तो वैसे हर चैप्टर में आप कॉमन पढ़ते ही हो। तो ओल्ड कौन है क्लास, इसमें दो ही पार्टनर ओल्ड है, रिटायरमेंट में और डेथ में तीन ओल्ड होते हैं, तीनों में बढ़ता है। तो ओल्ड टू गुडविल, और ये किस रेशियो में होगी, ओल्ड रेशियो में। क्लियर है? Old to goodwill old ratio. तो ये सारी जर्नल एंट्रीज हैं जिनको आपने ध्यान रखना है एडमिशन ऑफ ए पार्टनर में। क्लास पेपर हमें एक नंबर का भी छोड़ना नहीं है किसी भी कीमत में, और उसकी भी मैं आपको सिखा दूंगा किस तरीके से आपको अटेम्प्ट करना है। लेकिन आपको कम से कम ये सारी चीज़ें आनी चाहिए। जब तक क्लास आपको ये सब चीज़ आएगा ही नहीं तो आप अटेम्प्ट कैसे करोगे? विदाउट नॉलेज आप अटेम्प्ट नहीं कर सकते। लेकिन हाँ, अगर आपको थोड़ी बहुत नॉलेज है तो इतना ज़रूर मैं करा दूंगा आपको कि आप पेपर अटेम्प्ट कर लोगे। और क्लास यकीन मानो अगर आप पूरे पेपर को अटेम्प्ट करोगे ना तो एक नंबर दो नंबर अगर आपको मिल गए पाँच छः क्वेश्चन में भी, तो पाँच छः नंबर का ही फ़र्क रह जाता है कंपार्टमेंट में और मेन में, पाँच छः नंबर का फ़र्क रह जाता है। तो वो पाँच छः नंबर तो गेन कर लोगे। पास होना बहुत आसान है, कोई बड़ी बात नहीं है। चार पांच चैप्टर अच्छे से कर लो, दो तीन चैप्टर छोड़ दो, दो तीन चैप्टर में आप आधा अधूरा भी जानते हो तो भी हो जाएगा। बाकी एमसीक्यू वगैरह भी है, थोड़ा बहुत तो आपको हेल्प मिलेगा ही वहाँ पे। तो ये सारी चीज़ें क्लास आपने ध्यान से समझ के बस ठंडे दिमाग से बी कॉन्फिडेंट, अच्छे से पूरा पेपर सुंदर सुंदर। लेकिन आपको होगा क्या, पेपर उठाते आपको लगेगा अरे यार ये भी नहीं आ रहा, शट। होता क्या, जब हम एक क्वेश्चन देखते हैं और हमको वो नहीं आता तो हम डीमोटिवेट हो जाते हैं, यार कैसे होगा, मुझे ये वाला भी नहीं आ रहा, अरे यार ये कौन सा क्वेश्चन आ गया, मुझे तो ये भी नहीं आता। ऐसे नहीं करना है आपको, करना कोई बात नहीं, कुछ हद तक तो करूंगा, दो चार लाइन पाँच छः लाइन कुछ तो लिखूंगा। तो जब आप ये सब चीज़ करोगे ना क्लास तो आराम से हो जाएगा। तो क्लास देखो ये है गुडविल की बेसिकली एंट्रीज। तो ये सारी के सारी एंट्रीज जो हैं वो नॉर्मल क्वेश्चन की एंट्रीज हैं, तो इन क्वेश्चन को आपने क्लास कर लेना है, ठीक है। हिडन गुडविल का मैंने अलग से टॉपिक समझा रखा है, तो हिडन गुडविल भी आप आराम से बना लोगे। चलो अब बात करते हैं रीवैल्यूएशन अकाउंट की। तो रीवैल्यूएशन अकाउंट तो आपको मैं पढ़ा ही चुका हूँ। रीवैल्यूएशन के अकाउंट की मैं आपको बता दूं, एंट्री के बाद ये रही क्लास बैलेंस शीट, फिर हम एक फुल फ्लेज क्वेश्चन देखेंगे। इतना तो क्लास जरूर कर लोगे कि आराम से नंबर आ जाएंगे। ये रही बैलेंस शीट, डिटेल में अगर आप पढ़ना चाहो तो पढ़ लेना टाइम निकाल के। दस वीडियो है इसकी और एडमिशन, अ, दस या आठ होगी, जो भी देख लेना आप लोग, अलग से प्लेलिस्ट बना रखा है। तो उसे करने में लगभग आपको लग जाएगा चार पाँच घंटा लग जाएगा। अगर आप देखिए कर सकते हो तो वेल एंड गुड, पर पक्का करो। कुछ चैप्टर ऐसे होने चाहिए जिनके क्वेश्चन आप पक्का कर लोगे, ध्यान रखना। बैलेंस शीट में बटने वाला आइटम कितनी बार समझाया है क्लास कई वीडियो में कि बैलेंस शीट में कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो पार्टनर्स में बट जाती हैं। वर्कमैन कॉम्पनसेशन रिजर्व और इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व, बच्चों ध्यान रखना डब्ल्यूसीआर और आईएफआर इसके अलग-अलग केसेस हैं। इनकी क्लास छोटी-छोटी वीडियो है, क्लास पाँच-पाँच मिनट की भी नहीं है, वो चार-चार मिनट की वीडियो है। आठ मिनट में आपका W C R I F R पूरा खत्म हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक? तो उसको जरूर देख लेना।
तो ये चारों चीजें पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में बट जाता है, किस साइड बताओ जरा, क्रेडिट साइड। ये चारों चीजें पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में बट जाता है, किस साइड बताओ जरा, क्रेडिट साइड। ये चारों चीजें पार्टनर्स में क्रेडिट साइड बटे-, बटेगा, वो भी किस रेशियो में, ध्यान रखना ओल्ड रेशियो में। ध्यान रखना कि बैलेंस शीट हमेशा पुराने पार्टनर की है, बैलेंस शीट के ऊपर नाम किसका दिया होता है, एबीसी का, तो ऑब्वियस है वो बटेगा भी किसमें, एबीसी में ही बटेगा। तो ये पुराने पार्टनर्स में बटता है उन्हीं की रेशियो में, पुराने पार्टनर में बटेगा और पुरानी रेशियो में। फिर बैलेंस शीट में इधर क्लास गुडविल है, गुडविल के बाद एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस है, यहाँ पी एंड एल है। ये तीनों चीजें पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में डेबिट साइड बटेगा, ध्यान रखना। तो ये चारों चीजें पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट साइड और ये तीनों चीजें partners capital account debit side किस रेशियो में, ओल्ड रेशियो में। तो क्वेश्चन को ढूंढना है, क्वेश्चन के अंदर कोई इनमें से आइटम तो नहीं दिया हुआ है, ये आपने करना है। अगर मैं बोलूं जनरल एंट्री की, तो ये सारी चीजें क्रेडिट साइड बटेंगी तो जनरल एंट्री होगी G R debit, P and L debit, W C R debit, I F R debit, to A to B class A और बी ओल्ड रेशियो, वो ए और बी दो ही पार्टनर है ना, सी तो नया है, ए और बी में क्लास ये बढ़ जाएगा ओल्ड पार्टनर में ओल्ड रेशियो में। और इधर साइड जो चीजें हैं क्लास वो A's capital account debit, B's capital account debit, to A's capital account debit, B's capital account debit, to goodwill, to goodwill, to advertisement suspense और टू पी एंड एल। क्लियर है? तो इस तरीके से क्लास ये चीजें बढ़ जाती हैं cross side, opposite side. Okay, तो आपने ध्यान रखना है इनका। तो चलो अब हम करते हैं क्लास कुछ फुल फ्लेज क्वेश्चन, कुछ फुल फ्लेज क्वेश्चन करेंगे क्लास। तो और देखेंगे क्लास कि हमें फुल फ्लेज क्वेश्चन को कैसे बनाना होता है, अगर एग्जामिनेशन में आ गया तो हम कैसे बनाएंगे। बेसिकली आपको क्या-क्या आना चाहिए उसके लिए, रीवैल्यूएशन अकाउंट आना चाहिए, ये सात बटने वाले जो आइटम हैं आपको वो आना चाहिए, रीवैल्यूएशन अकाउंट। और तीसरी चीज जो जर्नल एंट्री है वो आना चाहिए। अगर आपको ये तीन चीज आता है तो एडमिशन हो गया। पहला रिवैल्यूएशन अकाउंट, दूसरा बटने वाले आइटम और तीसरा जर्नल एंट्री। तो अगर आपको इतनी चीजें अच्छे से आती हैं, इतनी चीजें अच्छे से समझ आती हैं आपको, तो क्लास समझ लो आपका पूरा का पूरा खत्म, आप बना लोगे आराम से, एग्जामिनेशन में आपसे बन जाएगा। और इतना तो बन ही जाएगा कि क्लास तीन तीन चार चार नंबर मिल जाएं। और एग्जामिनेशन में जाके अगर आप डीमोटिवेट हो गए तो समझ लो बर्बाद, वहीं से सारा क्लास काम जो है खराब होने लगेगा। डीमोटिवेट नहीं होना बिल्कुल भी।
हिम्मत रख के पूरा अटेम्प्ट करना है और तीन घंटे का प्रॉपर यूटिलाइज करना है। मैंने देखा है कई बच्चे जो है इधर उधर ताक झाँक करते हैं, घड़ी देखते रहते हैं, जल्दी निकल जाते हैं। अरे भाई तीन घंटे बाहर निकल के कौन सा तुम्हें कोई बिजनेस करना है, बाहर निकल के भी खड़े रहोगे, वेट करोगे और लोगों के आने का, घूमते फिरते घर पहुंचोगे। तीन घंटा प्रॉपर यूटिलाइज करना शुरू के पंद्रह मिनट के साथ, प्रॉपर प्लानिंग भी की ना आपने और हिम्मत रखा तो हो जाएगा। कभी कभी क्लास अगर हिम्मत ही हो जाए ना तो उससे काम बन जाता है। मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। मन से अगर हार गए आप तो हार गए, और मन से ही जीत गए तो जीत पक्की है फिर। तो ध्यान रखना एडमिशन चैप्टर आठ नंबर का है, हर कोई कोशिश करो कि चार तो मुझे कम से कम चाहिए ही चाहिए, और मेजोरिटी बच्चों का चार नंबर से ही बैक रह गया है। सोचो तो अगर ये चार नंबर यहाँ भी गेन कर लोगे तो भी फायदा है। तो ध्यान रखना क्लास, बिल्कुल भी क्लास लाइटली मत लेना चीज़ों को, मेहनत करना, हिम्मत हारना मत बिल्कुल भी। चलो मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ, नया पार्टनर कैपिटल लाता है तो क्या एंट्री पास करते हो, कैश टू कैपिटल। अच्छा अगर नया पार्टनर कैश नहीं लाके असेट लाएगा, नया पार्टनर कैश नहीं लाके असेट लाएगा तो एंट्री क्या पास करोगे, असेट टू कैपिटल, सिंपल। चलो एक क्वेश्चन मेरे पास है 68, अच्छा क्वेश्चन है, तो मैं 68 क्वेश्चन जो है आपको पूरा का पूरा कराता हूँ। पहले मैं पूरा क्वेश्चन पढ़ाऊंगा, समझाऊंगा और देन हम लोग करेंगे। ओके चलो सब लोग आ जाओ, सब लोग फटाफट कॉपी किताब निकाल लो और जैसे जैसे बता रहा हूँ क्वेश्चन को पढ़ो अच्छे से और करना चालू करो। कॉपी किताब सब लोग जल्दी से मतलब कॉपी निकाल के हम लोग निकाल के बैठो, क्या होगा देखो इसके अंदर। कौन कौन पार्टनर्स हैं इसमें, शंकर सॉरी श्यामलाल और संजय, दो पार्टनर्स हैं। इनकी रेशियो कितनी है, टू रेशियो थ्री। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बता दूं मैं आपको, अगर आपको नई रेशियो नहीं दिया गया है, सुन लो अच्छे से, अगर आपको क्लास नई रेशियो नहीं दी गई है, अगर आपको नई रेशियो नहीं दिया गया है तो उस सिचुएशन में आपको ओल्ड रेशियो को ही सेक्रीफाइसिंग के बराबर मानना है। ध्यान रखना, if new ratio is not given and there is no information about new ratio, अगर नई रेशियो नहीं दी गई है और नई रेशियो को कैलकुलेट करने के लिए कोई इंफॉर्मेशन भी नहीं है, नई रेशियो नहीं दी गई है और उसको कैलकुलेट करने के लिए कोई इंफॉर्मेशन भी नहीं दी गई है, तो उस सिचुएशन में, तो उस सिचुएशन में ध्यान रखना जो आपका ओल्ड रेशियो है वही आपका सेक्रीफाइसिंग रेशियो होगा। अच्छा सर अगर नई रेशियो दे रखी होगी तो, अगर आपको नई रेशियो दे रखी है तो उस सिचुएशन में क्या करोगे आप, फॉर्मूला लगाओगे सेक्रीफाइसिंग का, old ratio minus new ratio.
चलो पढ़ते हैं। इनकी बैलेंस शीट को देखो, सब लोग इनकी बैलेंस शीट को देखो, क्या बटने वाला कोई भी आइटम है? G R, P and L, W C R, I F R, goodwill, advertisement suspense, P and L, क्या बटने वाला कोई भी आइटम है? नहीं है। चलो ठीक है, आगे पढ़ते हैं। इन्होंने किसको एडमिट किया? शंकर को। कितने के लिए? वन थर्ड के लिए। सिर्फ इतना लिखा है वन थर्ड के लिए, लेकिन नई रेशो के बारे में कुछ भी नहीं लिखा, तो ओल्ड जो है वो सेक्रीफाइसिंग के बराबर है। शंकर तीस हजार तो कैपिटल आएगा और बीस हजार गुडविल आएगा जो बिजनेस में रखा जाएगा, यानी कि वो विड्रॉ नहीं कर रहे। तो हम क्या करेंगे, कैपिटल लाने की एंट्री, कैपिटल लाने की एंट्री, गुडविल लाने की और बांटने की एंट्री करेंगे। ओके, स्टॉक फर्नीचर रिड्यूस दस परसेंट हो गया, तो ये रहा स्टॉक, ये रहा फर्नीचर, स्टॉक अठारह सौ से फर्नीचर चार सौ चालीस से रिड्यूस हो गया। ओके, बिल्डिंग अप्रिशिएट हो गया पंद्रह हजार से, जो बिल्डिंग है वो पंद्रह हजार रुपये से क्या हो गया, अप्रिशिएट हो गया। जो बिल्डिंग की वैल्यू है क्लास वो फिफ्टीन थाउजेंड से क्या हो गया, इंक्रीज हो गया। तो फायदा, और ये फायदा कहाँ जाएगा क्लास, रीवैल्यूएशन में क्रेडिट। ओके, जो फायदा होता है वो कहाँ जाता है, रीवैल्यूएशन में क्रेडिट जाएगा। ओके, अगला है क्लास पाँच परसेंट प्रोविजन जो है वो बनेगा किस पे क्लास, डेटर्स पे। There five percent provision is created on sundry debtor. तो आप डेटर चेक करो कितने के हैं, पाँच हज़ार पाँच सौ के डेटर हैं, तो पाँच हज़ार पाँच सौ का आपने पाँच परसेंट जो बनेगा टू हंड्रेड सेवेंटी फाइव रिवैल्यूएशन में डेबिट साइड लिखना है। Unaccounted accrued income class, accrued income asset होता है, रिवैल्यूएशन में क्रेडिट आएगा। एक डेटर है जिसका अड़तालीस सौ रुपये डूब गया था, उसने पचास परसेंट आपको दे दिया फुल सेटलमेंट में। क्लास एक बात बताओ, वो पैसा डूब गया था आपका, वो जो पैसा है आपका वो पूरी तरीके से डूब गया, और जब पैसा आपका डूब गया है तो आपने उसको राइट ऑफ कर दिया, सोचा कि यार छोड़ यार, ये आदमी देगा ही नहीं, चलो भूल गए। लेकिन इन फ्यूचर आपको अगर चौबीस सौ रुपये दे देता है तो ये फायदा है आपका, तो फायदा कहाँ आएगा, रिवैल्यूएशन में क्रेडिट। ओके, आउटस्टैंडिंग रेंट ये तो लाइबिलिटी होता है, ये आएगा रिवैल्यूएशन में डेबिट। तो बच्चों आप जरा क्वेश्चन को पूरा एनालाइज करो अच्छे से, क्या है क्वेश्चन में, एक पॉइंट क्लास कैपिटल और गुडविल का, बाकी सारे पॉइंट रीवैल्यूएशन के। तो अगर आपको रीवैल्यूएशन अकाउंट आता है तो कम से कम रीवैल्यूएशन को तो पॉइंट लिख के आओ, छोड़ के क्यों आओगे, समझे बात को। अगर आपको रीवैल्यूएशन आता है तो कम से कम रीवैल्यूएशन तो लिख दो, कुछ तो नंबर मिलेगा। एक एक स्टेप के नंबर हैं, एग्जामिनर को दिखाओ कि तुमने मेहनत करी है, तुम्हें पूरा नहीं आता पर तुमको थोड़ा बहुत आता है, ये चीज दिखाओ। जब एग्जामिनर को आपका एफर्ट दिखेगा ना क्लास, यकीन मानो आपको फेल कभी नहीं करेगा। हर एक इंसान के अंदर थोड़ी सी इंसानियत तो होती है कि बच्चा यार मेहनत कर रहा है तो उसको फेल ना करें, और फेल तो कोई करना भी नहीं चाहता किसी को, उनके भी तो बच्चे होते हैं, पढ़ रहे होते हैं कहीं ना कहीं। तो ये ध्यान रखो, अगर आपके कम नंबर आए हैं तो आपकी कहीं ना कहीं कमी या एक परसेंट चांस लक का हो सकता है। तो अभी भी समय है क्लास, अच्छे से मेहनत करो, सोचो मत, सोचोगे मेहनत नहीं करोगे तो कोई फायदा नहीं। सीधे कॉपी किताब उठाओ और पूरे पेपर की प्रैक्टिस करना चालू करो। मैं प्रैक्टिस पेपर भी कराऊंगा आपको। आगे आते हैं, क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट जरूर पढ़ लेना, मांग क्या रहा है। कई बार क्या होता है क्वेश्चन जो नहीं माँगता हम वो भी करके आ जाते हैं। तो इस क्वेश्चन में आपको बोल रहा है कि आपको पी एंड एल एडजस्टमेंट अकाउंट यानी कि रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाना है, कैपिटल अकाउंट बनाना है, बैलेंस शीट बनाना है। तो मैं इस क्वेश्चन में आपको रीवैल्यूएशन अकाउंट बना के दूँगा, कैपिटल अकाउंट बना के दूँगा और बैलेंस शीट भी बना के दूँगा, और साथ में आपको इसकी सारी जनरल एंट्री भी कराऊँगा, क्योंकि जनरल एंट्री भी एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। इस क्वेश्चन में तो नहीं पूछा लेकिन पूछा जा सकता है। तो ये रहा क्वेश्चन आपके लिए फाइनल। अब मैं क्वेश्चन नहीं दिखाऊँगा, अब हम आते हैं इसके सॉल्यूशन पे। कम 268 फटाफट आ जाओ। सबसे पहले क्वेश्चन में करना क्या है क्लास, कोई भी क्वेश्चन आप शुरू करते हो सॉल्यूशन पे आ जाओ, सॉल्यूशन 68। कोई भी क्वेश्चन अगर आप शुरू करते हो तो आपने करना क्या है, सबसे पहले आपको नाम लिखना है श्यामलाल और संजय। श्यामलाल और संजय, इनकी जो रेशियो थी टू रेशियो थ्री है, सेक्रीफाइसिंग रेशियो जो है वो भी टू रेशियो थ्री है। इन्होंने एडमिट किसको कर लिया, शंकर को। इसके बाद आपने क्या करना है, अकाउंट्स बनाने। तो पहला अकाउंट जो बनेगा वो होगा रिवैल्यूएशन अकाउंट। एग्जामिनेशन में सुंदर तरीके से स्केल से लाइन खींच के अच्छे से करना। पर्टिकुलर्स, अमाउंट, ये सब क्लास आप लिख देना। मैं थोड़ा जल्दीबाजी के चक्कर में नहीं लिखता, लेकिन आप एग्जामिनेशन में कोई जल्दीबाजी नहीं करोगे। जब तक आपका आधा पेपर ना खत्म हो जाए कोई जल्दीबाजी नहीं। जब आधा खत्म हो जाएगा तो आपके पास आधा एक घंटा जब बचेगा उसमें फिर नॉर्मल आप भगा सकते हो। वो सब बताऊँगा कि प्रिपरेशन कैसे करनी है, आपको पेपर में लिखना कैसे है, वो सारी स्ट्रेटेजी सब बताऊँगा, don't worry. Shyamlal Sanjay Shankar, Shyamlal Sanjay Shankar, तीन पार्टनर्स हैं। श्यामलाल, श्यामलाल संजय शंकर, श्यामलाल संजय और शंकर, ओके। इसके बाद क्या बनेगा इसमें, balance sheet of new firm. ध्यान रखना किसकी बैलेंस शीट है ये, नए फर्म की, balance sheet of new firm. तो ये आएगा लाइबिलिटी, इधर आएगा एसेट, ठीक है। चलो अब हम करते हैं, हमने पूरा फॉर्मेट देखो ऐसे बना लिया, ठीक है। तो सबसे पहला जो पॉइंट है वो लिखा गया है कि नया पार्टनर जो कैपिटल ला रहा है वो तीस हजार ला रहा है। सब लोग ध्यान से समझना, नया पार्टनर जब भी कैपिटल लेके आएगा तो कैपिटल अकाउंट में आप लिख दोगे बाई बैंक। ध्यान से सुनो, ध्यान से, नया पार्टनर जब भी कैपिटल लेके आएगा तो कैपिटल अकाउंट में लिख दोगे बाई बैंक।
नया पार्टनर जब भी कैपिटल लेके आएगा तो आप उसके कैपिटल अकाउंट में लिख दोगे बाई बैंक कि भाई तीस हज़ार वो कैपिटल लेके आ गया बाई बैंक तीस हज़ार, ओके ठीक है। अब जो नया पार्टनर गुडविल लेके आया है बीस हज़ार रुपए का, वो हम यहाँ बांटेंगे बाई प्रीमियम फॉर गुडविल, क्योंकि ये दो पॉइंट आना ही आना है, ध्यान रखना, मेजोरिटी केसेस में आता ही आता है। नया पार्टनर कैपिटल आएगा तो बाई बैंक लिख देना, और गुडविल आएगा तो प्रीमियम फॉर गुडविल के नाम से बढ़ जाएगा। तो इस क्वेश्चन में गुडविल कितनी ला रहा था वो बीस हज़ार, और रेशियो कितनी सेक्रीफाइसिंग टू रेशियो थ्री, तो बीस हज़ार को पाँच से डिवाइड देंगे चार, आठ और बारह, तो ये हो जाएगा आठ हज़ार और ये हो जाएगा बारह हज़ार, ओके। तो नया पार्टनर जो है कैपिटल लेके आएगा तो बाई बैंक तीस हज़ार, और गुडविल लेके जो आएगा नया पार्टनर तो आठ हज़ार और बारह हज़ार, इस तरीके से एंट्री कैपिटल अकाउंट की हो जाएगी। बस यही दो चीज़ थी। इसके अलावा आप सारे पॉइंट कहाँ लिखोगे, रिवैल्यूएशन में। आ जाओ रिवैल्यूएशन पॉइंट पे। स्टॉक और फर्नीचर दोनों दस-दस परसेंट से कम हो गया ना, तो लिखो टू स्टॉक टू फर्नीचर। बच्चों अगर स्टॉक का आपने सही लिखा तो स्टॉक में नंबर मिलेंगे, फर्नीचर का सही लिखा तो फर्नीचर में नंबर मिलेगा। जितने पॉइंट आपके सही होंगे उतने नंबर आपको मिलेंगे, ठीक है। सो कोशिश करना कि अच्छे से अपना करके आए हम लोग। सिर्फ लाइन खींच के आओगे तो ध्यान रखना नंबर नहीं मिलेगा आपको, लाइन नहीं खींच के आना, आपने कुछ ना कुछ लिखना जरूर है। बिल्डिंग पंद्रह हज़ार से अप्रिशिएट हो गया तो मैं लिखूंगा बाय बिल्डिंग कितने से अप्रिशिएट हो गया है, पंद्रह हज़ार से, बाय बिल्डिंग पंद्रह हज़ार, ओके, बाय बिल्डिंग पंद्रह हज़ार। और इसके बाद बिल्डिंग तो पंद्रह हज़ार से हो गया अप्रिशिएट, पाँच परसेंट प्रोविजन बनता है क्लास डेटर पे, तो डेटर कितने के हैं क्लास पचपन सौ, दो सौ पिचहत्तर रुपये का बन गया provision to provision for doubtful debts, ठीक है। अनअकाउंटेड अक्रूड इनकम चौबीस सौ, तो मैंने कहा था class by accrued income, by accrued income चौबीस सौ। और एक और चीज़ थी बैड डेट रिकवर, बाई पैसा मिल गया बैड डेट रिकवर चौबीस सौ। लास्ट में आउटस्टैंडिंग रेंट है वो तो लाइबिलिटी होता है। देखो कितने सारे पॉइंट दिए हैं, तो आपके इस क्वेश्चन में आपको रीवैल्यूएशन के सबसे ज़्यादा नंबर होंगे, लगभग समझ लो तीन नंबर या साढ़े तीन नंबर तो इसमें रीवैल्यूएशन के ही हो जाएंगे। तो अगर मैं टोटलिंग करूं तो डेबिट साइड जो है, सॉरी क्रेडिट साइड जो है वो ज़्यादा बड़ी लग रही है, तो टोटलिंग आ गया क्लास ये उन्नीस हज़ार आठ सौ, उन्नीस हज़ार आठ सौ, उन्नीस हज़ार आठ सौ। जो यहाँ पे आंसर आएगा वो आएगा to revaluation gain transfer to capital account of Shyam और श्यामलाल और संजय। ओल्ड रेशियो में ध्यान रखना, ओल्ड रेशियो में बटेगा और ओल्ड पार्टनर, यार ऑब्वियस है ओल्ड रेशियो ओल्ड पार्टनर का ही तो होगा। तो हम माइनस करते हैं इसमें से सारी चीज़ों को, तो हमारे पास जो गेन आया है वो आया है बारह हज़ार, twelve thousand four hundred eighty five. इसे ओल्ड रेशियो में बांटना है, ध्यान रखना ओल्ड रेशियो में बांटना है। तो आएगा फोर डबल नाइन फोर और सेवन फोर नाइन वन, ठीक है, फोर डबल नाइन फोर और सेवन फोर नाइन वन। अब सुनो क्या करना है, इस रीवैल्यूएशन के गेन को अपोजिट साइड भेज देना है। भाई ये तो पता होगा हर चैप्टर में गेन लॉस को ट्रांसफर करना होता है, लॉस होता तो इधर आता, गेन इधर है। तो बाई रिवैल्यूएशन गेन कितना अमाउंट है बताओ जरा, four double nine four. Same to same retirement में भी तो ऐसा ही है, अलग क्या है, रिटायरमेंट में भी तो रीवैल्यूएशन बनाते हो, डेथ में भी बनाते हो, ट्रांसफर कर देना है। अब आ जाओ जरा बैलेंस शीट पे। बैलेंस शीट पे आपको ओपनिंग बैलेंस दे रखा होगा, जरा चेक करके मुझे बताओ श्यामलाल और संजय का ओपनिंग बैलेंस कितना दिया हुआ है बैलेंस शीट में, three four zero five zero. Shyamlal और संजय का ओपनिंग बैलेंस दिया हुआ है, बस और तो कुछ है नहीं, बांटने वाला कोई भी आइटम नहीं है। आप आंसर लिख दोगे टू बैलेंस सीडी। अब तीनों पार्टनर हो गए। तो अगर मैं संजय की बात करूं, संजय का तो तीस हज़ार, टोटल भी तीस हज़ार, सीडी भी तीस हज़ार। तो अगर हम बात करें फिर क्लास, सॉरी ये शंकर, संजय की बात करें, वो शंकर का था, तो हम टोटल करके लिख लेते हैं एक बार कि कितना आ रहा है answer. Five three five four one, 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 ठीक है। और इसका जोड़ते हैं क्लास जरा यहाँ पे, four double nine four, four double nine four, आठ हज़ार, three four zero five zero, four seven zero double four, four seven zero double four, four seven zero double four. Clear है? तो ये हो गया रीवैल्यूएशन अकाउंट और आपका कैपिटल अकाउंट। अब हम बनाएंगे balance sheet of new firm. तो नए फर्म की जब बैलेंस शीट बनाएंगे, देखो प्रेजेंट आपने इसी तरीके से करना है क्वेश्चन को। तो बैलेंस शीट जब भी क्लास आप बनाओगे ना, तो हमेशा पुरानी बैलेंस शीट और रीवैल्यूएशन अकाउंट उसको देख के बनाओगे। क्यों? पुरानी बैलेंस शीट में एसेट और लाइबिलिटी की पुरानी वैल्यू दी होती है और रीवैल्यूएशन अकाउंट में ये लिखा रहता है कि उसकी वैल्यू कितनी बढ़ी या उसकी वैल्यू कितनी घटी, ये लिखा रहता है। तो आपने हमेशा जो बैलेंस शीट बनानी है उसमें ओल्ड बैलेंस शीट की वैल्यू को देखकर, ठीक है, आपकी पुरानी बैलेंस शीट में क्या वैल्यू है वो देखना है और ये देखना है रीवैल्यूएशन में बढ़ा या घटा। तो सब लोग जरा पुरानी बैलेंस शीट पे आ जाओ फटाफट यहाँ पे। तो सबसे पहला है क्रेडिटर। क्रेडिटर, क्या इस क्वेश्चन में क्रेडिटर में कोई भी चेंज आया है? क्या कोई क्रेडिटर क्लास बढ़ा या घटा? नहीं, तो हम क्रेडिटर सेम लिख देंगे। कैपिटल अकाउंट जो है हम पुराना वाला नहीं लिखेंगे, क्यों? क्योंकि हमने यार इतनी मेहनत से कैपिटल अकाउंट क्यों बनाया है फिर अगर पुराना वाला ही लिखना था तो? समझ रहे हो बात को? तो कैपिटल अकाउंट सबका आएगा, श्यामलाल, संजय और शंकर। आप इन तीनों को लिख दोगे। अब ये तीनों पार्टनर है, ठीक है, ये हो गया। इसके अलावा आपको चेक करना है, क्वेश्चन तो खत्म हो गया, इधर तो और कुछ है ही नहीं, देखो जरा इधर तो कुछ और है ही नहीं, पर क्या कोई ऐसी लाइबिलिटी है जो रीवैल्यूएशन में है और वो बैलेंस शीट में आना चाहिए? बताओ क्या क्या है। ये रहा आउटस्टैंडिंग रेंट, ये आना चाहिए। आउटस्टैंडिंग रेंट लाइबिलिटी होता है तो ये अड़तालीस सौ का आना चाहिए, तो लिख देंगे यहाँ पे। अब अगर आप यही नहीं लिखोगे तो यहाँ पे फिर मिस्टेक हो जाएगा, बट तब भी सारे नंबर नहीं कटेंगे, जो गलत होगा वही कटेगा। क्लियर है यहाँ तक? तो अगर इसको हम टोटल कर दें, देखते हैं टोटल करके कितना आ रहा है। अगर टोटल सही आ गया तो आपका क्वेश्चन जो है समझ लो सही है, ठीक है। तो इसका जो टोटल आ रहा है one four seven eight two zero आ रहा है। देखते हैं दूसरे वाले का भी इतना आएगा और हमारा क्वेश्चन सही हो जाएगा। तो इस तरीके से क्वेश्चन आता है, समझ रहे हो बात को? जो नहीं आता उसके पीछे रोने से बेहतर है कि जो आता है उसको परफेक्ट कर लो। ध्यान रखो मेरी बात को, ये काम आएगा एग्जामिनेशन में। कॉन्फिडेंस ही ऐसी चीज़ है जो इंसान कर लेता है, अगर कॉन्फिडेंस है तो हो जाएगा। समझ रहे हो बात को? एसेट साइड क्या क्या चेक करो, cash in hand, cash in hand वो है सात सौ दस रुपये, है ना। अच्छा बैंक बैलेंस में कोई थोड़ा चेंज आएगा, भूलना मत, भूलना मत क्लास, बैंक बैलेंस में चेंज आएगा। क्या क्या चेंज आएगा सुनो मेरी बात को। जो पैसा डूब गया था एक तो वो पैसा मिल गया चौबीस सौ रुपये आधा, ये रहा ना। बैड डेट रिकवर, नया पार्टनर कैपिटल ला रहा है तीस और गुडविल ला रहा है बीस। नया पार्टनर कैपिटल तीस लाख तीस हजार रुपये ला रहा है और गुडविल बीस हजार रुपये लेके आ रहा है, तो ग्यारह हजार नौ सौ पच्चीस हो गया प्लस चौबीस सौ प्लस पचास हजार, तो ये आ गया six four three two five, ये आएगा six four three two five, ठीक है। तो कैश जो है वो सात सौ दस का है, बैंक है six four three two five. नया पार्टनर जो कैपिटल ला रहा है, नया पार्टनर जो गुडविल ला रहा है और बैड डेट रिकवर, वो हमने कैश में या बैंक में, आपकी मर्जी आप कहाँ जोड़ना चाहो, कैश बैंक दोनों में जोड़ सकते हो, पर ज़्यादातर आपको पता है क्लास कि आजकल बैंकिंग ट्रांजेक्शन होता है तो बैंक से ही लिखते हैं। डेटर में से प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट कितना था, दो सौ पिचहत्तर रुपये, है ना भाई। पचपन सौ के डेटर हैं, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट दो सौ पिचहत्तर है, तो फाइव डबल टू फाइव आ गया। डेटर के बाद है स्टॉक, स्टॉक अठारह सौ से कम हो गया था, याद है ना आपको, दस परसेंट से कम हो गया था। फर्नीचर भी दस परसेंट से कम हो गया था, तो फर्नीचर में माइनस कर देंगे दस percent, three nine six zero.
बिल्डिंग, बिल्डिंग चालीस हज़ार का था, पंद्रह हज़ार से बिल्डिंग बढ़ गया था, अगर आपको याद हो तो मैं दिखा देता हूँ आपको। पंद्रह हज़ार से बिल्डिंग जो है बढ़ गया था। अगर समय रहता ना बच्चों तो मैं आपको बहुत ज़्यादा क्वेश्चन कराता, बस यही तो दिक्कत होती है, कम समय में आपको कुछ ही क्वेश्चन कराने हैं। अब से प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट है, उसके भी अलग अलग केसेस होते हैं, समझ रहे हो बात को। डब्ल्यू सी आर के अलग अलग केसेस हैं, ये बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आपको डिटेल में पढ़ना पड़ता है, एग्जामिनेशन में कुछ भी आ सकता है। लेकिन हमारे लिए प्रॉब्लम यही है कि हमारे पास उतना समय नहीं है, इसीलिए मैं सिलेक्टेड चीज़ें ही कराऊंगा। अगर मैं आपको भगा भगा के करा भी दूं किसी तरीके से तब भी आपसे होगा नहीं, ध्यान रखना, मैं करा भी दूंगा तब भी आपसे होगा नहीं। अब चेक करो कोई बैलेंस शीट में ऐसी चीज़ तो नहीं बची है क्लास जो रिकॉर्ड नहीं, स्टॉक हो गया, प्रोवी फर्नीचर हो गया, प्रोविजन हो गया, आउटस्टैंडिंग बिल्डिंग, बैटरी, ये accrued income. Class accrued income asset होता है, ध्यान रखना। अक्रूड इनकम होता है, हमने इनकम कमा ली है लेकिन हमको मिला नहीं है। One four seven eight two zero ये आ गया टोटल, और इसके साथ हमारा क्वेश्चन पूरा खत्म हो गया। मैं आपको ग्रुप में ये क्वेश्चन का सॉल्यूशन भी भेज दूंगा, ठीक है, अदरवाइज आप यहीं से नोट कर लो। ओके, ये बिल्कुल बराबर आ गया, ये लो पूरा क्वेश्चन, ये आपको ग्रुप में भेज दूंगा। अब हम करेंगे इसकी जर्नल एंट्री। मान लो एग्जामिनेशन में एंट्री पूछ लेता है कि आपको सिर्फ एंट्री पास करो, तो अगर कभी आपको एग्जामिनेशन में एंट्री पूछे ना तो आपको सिर्फ रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाना पड़ेगा, बाकी बनाने की जरूरत नहीं है। अगर कभी क्वेश्चन कहता है कि जर्नल एंट्री पास करो तो आपको उसमें कैपिटल अकाउंट और बैलेंस शीट बनाने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि क्लास आप जो जर्नल एंट्री पास करते हो उसमें इसका कोई रोल नहीं है, समझ रहे हो बात को, उसमें इसका कोई भी रोल नहीं है बैलेंस शीट का और कैपिटल अकाउंट का। हाँ, लेकिन अगर आपको क्वेश्चन कहता है कि बैलेंस शीट बनाओ, अगर आपको क्वेश्चन कहता है कि बैलेंस शीट बनाओ, तो भैया फिर उस सिचुएशन में अगर आपको बैलेंस शीट बनाने के लिए बोल रहा है तो आपको फिर कैपिटल अकाउंट बनाना पड़ेगा। तो मैंने आपको बार-बार समझा रखा है कि रीवैल्यूएशन की डेबिट साइड जो चीज़ें हैं उनकी एक एंट्री, क्रेडिट साइड जो चीज़ें हैं उनकी एक एंट्री, गेन और लॉस की एक एंट्री, या तो गेन होगा या लॉस होगा उसकी एक एंट्री। कुल मिला के रीवैल्यूएशन की तीन जर्नल एंट्री बनेंगी, एक डेबिट आइटम की, एक क्रेडिट आइटम की और एक रीवैल्यूएशन गेन की। क्लियर है यहाँ तक? तो हम आते हैं जरा इस पर फटाफट। 68 जर्नल journal in the books of जो भी कंपनी का फर्म का नाम है, और यहाँ पे आएगा L F ledger folio, debit credit, date तो इसमें आता नहीं है, पर्टिकुलर्स, ठीक है। सुनो, पहली entry revaluation to stock to provision for doubtful debt to outstanding rent, ठीक है। तो आप एंट्री पास करोगे revaluation account debit, revaluation account debit to stock to furniture to provision for doubtful debt to outstanding rent. अठारह सौ, चार सौ चालीस, दो सौ, अठारह सौ, चार सौ चालीस, दो सौ पिचहत्तर और चौबीस सौ, सॉरी अड़तालीस सौ था ये भी। तो अगर मैं डेबिट साइड की टोटलिंग कर दूं, अगर क्वेश्चन जनरल एंट्री मांगता है तो आपको ये करना है, तो ये आएगा सेवन थ्री वन फाइव, ठीक है। अब ये हो गई क्लास डेबिट की एंट्री। अब आते हैं क्रेडिट की एंट्री। इन तीनों को पहले डेबिट करो फिर रिवैल्यूएशन, इन तीनों को पहले डेबिट करो फिर revaluation. Building, accrued income, bad debt recover. तो एंट्री पास करते हैं, building account debit, being asset revalue narration लिख देना, बीइंग नहीं भी लिखोगे चलेगा, बस लिख देना जो चीज़ हो रहा है। बिल्डिंग डेबिट, बिल्डिंग कितने से डेबिट हुआ है क्लास? पंद्रह हजार। Accrued income debit, accrued income account debit, bad debt recover account debit to revaluation account, तो उन्नीस हजार आठ सौ। तो रीवैल्यूएशन की कितनी बार तो सिखा रखा है आपको एंट्री, बस अकाउंट बनाओ छोटा सा रफ में या नोट में और एंट्री चालू कर दो लिखना। अब गेन या लॉस की एंट्री पास करते हैं, तो रीवैल्यूएशन टू श्यामलाल और संजय बारह हजार चार सौ पिचासी, revaluation account debit, being loss या शेयर जो प्रॉफिट है, being profit distributed among partners in ratio, revaluation account debit to Shyamlal और to Sanjay. Revaluation account debit to Shyamlal और to Sanjay. Okay, revaluation account debit to Shyamlal to Sanjay. तो कितना अमाउंट है क्लास बताओ जरा प्रॉफिट का? बारह हजार चार सौ पिचासी, twelve thousand four hundred eighty five. और हमने बांटा कितने में कितने में? Four double nine four seven four nine one. इसके अलावा नया पार्टनर जो कैपिटल ला रहा है तो bank account debit to Shankar capital account, ठीक है। अगर वो साथ में गुडविल ला रहा है तो यहीं पे ही लिख सकते हो आप प्रीमियम फॉर गुडविल भी, ठीक है। तो गुडविल ला रहा है बीस, कैपिटल ला रहा है तीस, तो बैंक बैलेंस में कितना आ गया बोलो? आ गया ना पचास हजार बैंक बैलेंस में। और जैसे ही वो गुडविल लाएगा वो बढ़ जाएगा, तो गुडविल बांटने की बीइंग गुडविल डिस्ट्रीब्यूटेड, तो premium for goodwill to Shyamlal और टू संजय, ठीक है। तो कितना ला रहा है? बीस, आठ और बारह, ओके। तो ये तीन और दो पांच एंट्री क्लास, इसके अलावा इस क्वेश्चन में कोई भी एंट्री पास नहीं होगी। अगर general reserve P and L कुछ बांटने वाला आइटम होता तो हम इसमें बांटने वाली भी एंट्री पास कर देते। अगर कोई भी इसमें बांटने वाला आइटम अगर होता तो हम उसकी एंट्री भी पास कर देते। तो आप इसकी प्रैक्टिस करोगे अच्छे से, कोई भी दिक्कत परेशानी अगर है इसका अच्छे से प्रैक्टिस करोगे। दो तीन क्वेश्चन क्लास और बना लेना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो मैंने दे ही दिए हैं, तो इनको अच्छे से आप लोग बना लेना।